नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे जेएनयू PhD admission का notification ऑलरेडी आ चुका है 2021-2022 के लिए। और नीचे आप देख सकते हो मैंने मेंशन किया है कितने सीट्स है जो एंट्रेंस के थ्रू में jnu लेता है और कितने सीट्स है जो नेट जेआरएफ के थ्रू में लेता है। ये एक्चुअली मेंशन नहीं किया हुआ है उनका जो अभी रिसेंटली जो प्रोस्पेक्टस उन्होंने जो अपलोड किया है, तो इसके लिए हम थोड़ा सा अलग सा हम देखेंगे। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा Teachersin channel fully dedicated है उनके लिए जो भी फ्यूचर में एक अच्छा teacher, professor, assistant professor and lecturer बनना चाहते हैं। हम यहाँ टीचर से रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जितने भी सारे सोशल मीडियाज़ है उसको आप फॉलो कीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये है jnu का प्रोस्पेक्टस 2021-2022 के लिए। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ आप नीचे आओगे, यहाँ आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा कि कितने सीट्स है। टोटल सीट्स के बारे में इन्होंने डिक्लेयर किया है, मगर कितने सीट्स वो नेट जेआरएफ के थ्रू से लेता है और कितने सीट्स वो एंट्रेंस के थ्रू में लेता है, तो इन्होंने ऐसे कुछ मेंशन नहीं किया है। तो मैं आपको बता दूंगा, एक मिनट, हाँ यहाँ आप देख सकते हो, ये जितने भी सारे यहाँ मेंशन किया है सारे के सारे jnu का जो एंट्रेंस होता है, एंट्रेंस के थ्रू में जो लेता है, सिर्फ उसी चीज़ के बारे में यहाँ डिस्कस किया गया है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ डिपार्टमेंट वाइज कितने सीट्स ये मीन्स एंट्रेंस के थ्रू में लेता है, कितने सीट्स वो नेट जेआरएफ के थ्रू में। तो यहाँ आप देख सकते हो मैंने यहाँ लिख कर रखा है जेएनयू PhD admission 2021-2022 के लिए जो 668 सीट्स है ये लिया जाएगा एंट्रेंस के थ्रू में, जो एनटीए और jnu मिलकर जो एंट्रेंस लेते हैं, और उसके अलावा 318 जो सीट है ये नेट जेआरएफ के थ्रू में लिया जाएगा। तो हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे जो आ, मास्टर्स में एडमिशन भी अभी चल रहा है, आप यहाँ देख सकते हो। उनका जो प्रोस्पेक्टस है मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर भी आप इसको देख सकते हो। आज हम डिस्कस करेंगे सिर्फ मीन्स PhD सीट के बारे में, टोटल कितने जो PhD सीट्स है। तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मैंने मेंशन किया है जैसे कि ये जो लाइन है, ये लाइन में आप देख सकते हो यहाँ जो एंट्रेंस के थ्रू में जो लिया जाता है, और ये जो टोटल है ये लिया जाता है हमारा नेट जेआरएफ के थ्रू में, ठीक है, नेट जेआरएफ के थ्रू में जो लिया जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख लीजिए जो डिपार्टमेंट है स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज, यहाँ जो एक डिपार्टमेंट है PhD इन यूनाइटेड स्टडीज, इसमें जो एट जो सीट है ये आपका लिया जाएगा एंट्रेंस के थ्रू में, और जो चार सीट है ये लिया जाएगा आपका नेट जेआरएफ के थ्रू में। तो ऐसे ही बहुत सारे जो डिपार्टमेंट है आप यहाँ देख सकते हो, Latin American studies, European studies, Japanese studies, Chinese studies, Korean studies, international politics, then यहाँ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ जो सीट्स है तीन लिया जाएगा एंट्रेंस के थ्रू में, तीन लिया जाएगा नेट जेआरएफ के थ्रू में। Then diplomacy, यहाँ दस सीट है, दस सीट से जो लिया जाएगा एंट्रेंस के थ्रू में, चार सीट लिया जाएगा नेट जेआरएफ के थ्रू में। तो ऐसे ही आप देख सकते हो।
अब थोड़ा सा इसको देख लीजिए, मैं धीरे धीरे इसको स्क्रॉल करता हूँ। तो जिन्होंने भी NET J R F already clear कर चुका है उनके लिए तो अच्छा चीज़ है, जिन्होंने अभी तक क्लियर नहीं किया है मगर वो चाहते हैं कि JNU में पढ़ने के लिए थ्रू एंट्रेंस, तो आप अभी एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर होते रहिए। और मैं एक और एक वीडियो लेकर आऊँगा जहाँ मैं आपको डिटेल्स में बताऊँगा कि इसका डिटेल सिलेबस क्या है, कैसे कैसे प्रिपेयर करना है, क्योंकि अभी तक एनटीए भी उनका जो एग्ज़ाम का जो डेट अभी तक डिक्लेयर नहीं किया है, शायद वही कोविड के चलते उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया है। तो जब तक वो आ जाएगा मैं एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। आप यहाँ देख लीजिए कौन सा डिपार्टमेंट में कितने कितने सीट्स है जो एंट्रेंस के थ्रू में और नेट जेआरएफ के थ्रू में लिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हो जो टोटल जो सीट है, टोटल सीट है जो 662 सीट लिया जाएगा ये एंट्रेंस, और जो 318 सीट है ये लिया जाएगा नेट जेआरएफ। ठीक है, नेट जेआरएफ देन हमारा जो गेट भी होता है, ठीक है, ये सारे के सारे एंट्रेंस के थ्रू में लिया जाएगा। और जिन्होंने अभी एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर करें अभी प्रिपेयर करते रहिए, जब उसका डिटेल्स आ जाएगा मैं फिर से एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, यहाँ मैंने मेंशन किया NET will announce JNU entrance examination 2021 details very soon. तो अभी तक इन्होंने कुछ अनाउंसमेंट नहीं किया है। बाकी इसका जो प्रोस्पेक्टस है ये मैं ऐड कर दूंगा मेरे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख सकते हो टोटल जो कैटेगरीज हिसाब से कितने कितने सीट्स है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो यूनाइटेड स्टडीज़ में टोटल अनरिजर्व में 3 है, एससी के लिए 1 है, एसटी के लिए 1 है, देन ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 3 है, ऐसे आप देख सकते हो। इसको आप मत देखिए, पहले आप प्रिपेयर होते रहिए। ठीक है, पहले आप प्रिपेयर होते रहिए, उसके बाद ये सब सेकेंडरी चीज़ है, ये सब ये सारे के सारे इसका भी मैं दे दूंगा लिंक, आप वहाँ से डायरेक्ट जाकर इसको डाउनलोड करके आप देख सकते हो। ठीक है, बहुत बड़ा प्रोस्पेक्ट है ये, सारे के सारे मिला करके एक प्रोस्पेक्टस इन्होंने बनाया है, under graduation, graduation, then M Phil, PhD, सारे के सारे। तो ये था डिटेल्स, बाकी आप प्रिपेयर करते रहिए, जो भी नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको बता दूंगा। Thank you, all the best.